तो यार वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं चाहता हूं कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि यहां पर मैं बहुत सारे मेडिकल से रिलेटेड लेक्चर डालता रहता हूं। आज का जो हमारा टॉपिक है Parasitology क्या होती है, Parasites क्या होते हैं, कौन-कौन से Parasites क्या-क्या डिसीज कोज करते हैं, that's everything we will discuss in this video. तो स्टार्ट करते हैं हम आज का वीडियो। सबसे पहले मैं डिस्कस करूंगा what is a parasitology. Parasitology क्या होती है। Parasitology is a branch of medical microbiology in which study of parasite which is known as parasitology. देखो, जिसमें Parasites की स्टडी करते हो उसे Parasitology कहते हैं, और Parasitology मेडिकल microbiology की ही एक ब्रांच होती है। अब देखते हैं Defination of parasite. पैरासाइट की क्या डेफिनेशन होती है। Parasite is a living organism, जिंदा living organism which depend on another food is called parasites. Simple समझो, जो किसी और के खाने पे निर्भर हो उन्हें Parasites कहते हैं। एक प्रकार के हम भी पैरासाइट हैं, हम भी किसी और के फूड पे डिपेंड है। हम खुद का फूड अपना आप थोड़ी हमारे पेट के अंदर खाना बन जाएगा, या तो हम प्लांट सोर्स को खाएंगे या एनिमल को खाएंगे। बट ये वाले जो Parasites हैं ये कुछ दूसरे पैरासाइट, ठीक है। तो Parasites का सिंपल मतलब होता है ऐसे जीव, ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ऐसे लिविंग ऑर्गेनिज्म जो कि किसी और के फूड पर डिपेंड करे, that is a parasite. Parasite take a nutrition from the host. अब ये होस्ट क्या होता है थोड़ा सा बता देता हूँ, आगे मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। होस्ट का मतलब होता है कि जहाँ पर पैरासाइट रहते हो, Parasites के घर को हम होस्ट बोलेंगे। अब एक प्रकार से ह्यूमंस भी होस्ट है, हमारे अंदर भी Parasites होते हैं, जानवरों के अंदर भी Parasites होते हैं, वो एक होस्ट है। मच्छरों के अंदर भी पैरासाइट, मलेरिया फैलाने वाले मलेरिया मच्छर, तो मलेरिया के अंदर भी पैरासाइट, मतलब मच्छर के अंदर भी मलेरिया Parasites पाएगा। तो जहाँ पर पैरासाइट होंगे उसे होस्ट बोलेंगे। आगे बढ़ता हूँ मैं। Parasites are very harmful for host, it uh, it produces so many disease in host. देखो Parasites डेफिनेटली माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, लिविंग ऑर्गेनिज्म है, हमारे लिए हार्मफुल है। ये पैरासाइट बहुत सारी बीमारियां होस्ट के अंदर कोज करते हैं। होस्ट मतलब मैं, ह्यूमन, मलेरिया मॉस्किटो जो कि मॉस्किटो में पाया जाता है, एनाफिलिया मॉस्किटो में, that's everything, they are all are host. Next बढ़ते हैं हम लोग Types of parasite. सबसे इंपॉर्टेंट टाइप्स को समझिएगा। Ectoparasites, endoparasites, obligate parasites and facultative parasite. Parasites को चार भागों में डिवाइड किया है, ectoparasites, endoparasites, obligate parasite, facultative parasites. इन सबको हम लोग एक एक करके डिस्कस करते हैं क्या क्या।
ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पेज पे। अब देखो टाइप्स एक एक करके मैं डिस्कस करता हूँ। Ectoparasite. Ectoparasite a parasite which is live outside body of host that is called ectoparasite. देखो जो कि ऐसे पैरासाइट जो कि जिंदा रहते हो बॉडी की होस्ट, होस्ट की जो बॉडी है ना उसकी सरफेस पे पाए जाते हो, ऐसे parasites को मैं क्या बोलूँगा, एक्टोपैरासाइट। एक्टोपैरासाइट्स का मतलब ही यही होता है कि सुपरफिशियल स्किन पे पाए जाते हो। ठीक है, ह्यूमंस, एनिमल्स की इन सुपरफिशियल स्किन पे। एग्जाम्पल है स्कैबिस। स्कैबिस हमेशा सुपरफिशियल infection कॉज करता है, होस्ट की बॉडी के बाहर रहता है स्किन पे। एंडोपैरासाइट, नेक्स्ट है एंडो। एंडो मतलब भी क्लियर है, अंदर, बॉडी के अंदर, होस्ट की बॉडी के अंदर जो होगा उसे एंडोपैरासाइट बोलेंगे। देखिए means which are present inside body of host which is known as endoparasite. Endoparasite जो कि बॉडी के अंदर infection करते हो, जैसे कि all protozoa and helminthes are endoparasite. Protozoa और हेलमिन्थिस क्या होते हैं मैं आगे डिस्कस करूंगा आपसे, बट जो Protozoa और हेलमिन्थिस फैमिली से जो बिलोंग करते हैं वो हमेशा कैसे पैरासाइट होते हैं, एंडो मतलब कि जो अंदर infection कोज करे। अब देखिए next third obligate parasite. Obligate का मतलब होता है पूर्ण रूप से निर्भर, किस पे, पैरासाइट, किसी होस्ट की बॉडी पे। देखिए मैं लाइन पढ़ता हूँ आपको समझ में आएगा। Parasites which special type of parasite होते हैं obligate parasite which can not alive without host. ऐसे पैरासाइट जो कि होस्ट की बॉडी के बिना जिंदा ही नहीं रह सकते, ऐसे पैरासाइट को हम बोलेंगे obligate parasite. They are completely dependent on host. ये हमेशा पूर्ण रूप से होस्ट की बॉडी पर ही निर्भर करते, होस्ट की बॉडी के बाहर जिंदा नहीं रह सकते, मर जाएंगे, होस्ट की बॉडी के बाहर जाएंगे पैरासाइट। एग्जाम्पल है मलेरिया। मलेरिया होता है, मलेरिया हमारी बॉडी के अंदर ही जिंदा रह सकता है, अगर हमारी बॉडी से बाहर निकाल देंगे तो मलेरिया मर जाता है, मलेरिया पैरासाइट की डेथ हो जाती है। मतलब ये पूर्ण रूप से कहाँ पे निर्भर है, हमारी बॉडी के अंदर मर, और पूर्ण रूप से, और बॉडी के अगर बाहर निकालेंगे तो मर जाएगा। फैकल्टेटिव पैरासाइट। फैकल्टेटिव का मतलब होता है जो बॉडी के अंदर भी जिंदा रह सके और बॉडी के बाहर भी जिंदा रह सके, ऐसे parasites को फैकल्टेटिव पैरासाइट कहा जाता है। फैकल्टेटिव का मतलब ही यही होता है कि जो बॉडी के अंदर भी जिंदा रहे और बाहर भी। क्लियर है, फिर से रिपीट करता हूँ। एक्टोपैरासाइट जो कि स्किन पे पाया जाएगा सुपरफिशियली बॉडी पे, एंडो मतलब जो कि बॉडी के अंदर पाया जाएगा, ओब्लिगेट मतलब पूर्ण रूप से होस्ट की बॉडी में निर्भर है, होस्ट की बॉडी के बाहर जिंदा रह ही नहीं सकता। फैकल्टेटिव का मतलब होता है जो कि बॉडी के अंदर भी जिंदा रह सकता है और बाहर भी। नेक्स्ट देखिए होस्ट। अब थोड़ा सा होस्ट के बारे में मैं समझाता हूँ। Host means where parasite are alive they can multiply which is called host. Host के भी प्रकार होते हैं, डेफिनेटिव होस्ट, intermediate host and paratenic host. तीन इंपॉर्टेंट होस्ट है, याद रखना, definitive host, intermediate host, paratenic host. एक एक करके डिस्कस करते हैं कि डेफिनेटिव क्या होता है, इंटरमीडिएट क्या होता है और पैराटेनिक क्या होता है। देखिए, डेफिनेटिव होस्ट, ऐसा host means where parasite can reproduce by sexual reproduction, it is called definitive host. जहां पर पैरासाइट्स सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करके नए पैरासाइट्स को बना सके, ऐसे होस्ट को डेफिनेटिव होस्ट कहा जाता है। जैसे कि malaria parasite. Malaria parasite which is sexually reproduce in mosquito, so it is mosquito is a definitive host. जो मलेरिया पैरासाइट एनाफिलिया एक मॉस्किटो मच्छर नहीं होता है, मादा मच्छर होती है, उसके द्वारा फैलता है। उस मादा मच्छर जो है वो एक प्रकार का डेफिनेटिव होस्ट है, क्योंकि उसके अंदर जो पैरासाइट होते हैं वो सेक्सुअली रिप्रोड्यूस होने लगते हैं, नए पैरासाइट हो जाते हैं। इंटरमीडिएट होस्ट, इंटरमीडिएट होस्ट का मतलब वे means where parasite are present in larva stage as well as sexual reproduction stage. देखो, जहाँ पर पैरासाइट्स के अंडे, लार्वा मतलब क्या होता है, वो छोटे छोटे अंडे, चींटियों के लार्वा देखा होगा आपने, छोटे छोटे अंडे देती है ना चींटियाँ, दैट इज अ लार्वा, ठीक है। तो लार्वा के स्टेज में भी पाया जाता है और सेक्सुअल मतलब कि ह्यूमन। अब मनुष्य के हमारे अंदर पैरासाइट आया तो भाई उसके बच्चे भी होंगे और बड़े भी होंगे वो तो, और लार्वा स्टेज भी पाई जाएगी। जैसे कि scabies, scabies is a important example of larva and sexual reproduction भी करेगा, उसका लार्वा भी पाया जाएगा। मलेरिया, मलेरिया का लार्वा भी हमारी बॉडी के अंदर मिल जाएगा और डेवलप पैरासाइट भी हमारे अंदर मिल जाएगा। तो intermediate host. Paratenic host, paratenic host where parasite are present in larva stage but do not developed. ऐसा होस्ट जिसके अंदर पैरासाइट प्रेजेंट है लार्वा स्टेज में, पर वो डेवलप नहीं हो पा रहे, बड़े नहीं हो पा रहे। जैसे कि बाहरी इन्वायरमेंट, बाहर पैरासाइट की लार्वा पड़ा हुआ है पर वो डेवलप नहीं हो पा रहा, उसे हम पैराटेनिक होस्ट बोलेंगे। तो तीन होस्ट होते हैं, डेफिनेटिव होस्ट, इंटरमीडिएट होस्ट और पैराटेनिक होस्ट। डेफिनेटिव का मतलब होता है कि जहाँ पर पैरासाइट सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर पाते हो उस हो, उस पैरासाइट, उस होस्ट को हम बोलते हैं डेफिनेटिव होस्ट, जैसे कि मलेरिया। इंटरमीडिएट होस्ट जहाँ पे लार्वा स्टेज भी पाई जाती है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी कर पाते हैं, जैसे कि ह्यूमन। और नेक्स्ट है पैराटेनिक, मतलब जहाँ पर लार्वा स्टेज पाई जाती हो पर पैरासाइट रिप्रोड्यूस नहीं हो पाते हो। नेक्स्ट बढ़ते, Source of infection. भाई सोर्स ऑफ infection है क्या, मतलब ऐसे क्या क्या सोर्स है जहाँ से इन्फेक्शन हो सकता है। Parasite are present in soil in form of larva और एग। लार्वा स्टेज में मिट्टी, सोइल मतलब मिट्टी के अंदर भी पैरासाइट्स पाए जाते हैं।
Parasite also found in water in for protozoa cyst and egg helminthes. Helminthes के एग और प्रोटोजोआ के फॉर्म में भी ये पाए जाते हैं। It is found in mosquito and sandfly. Mosquito जो होती है ना, मॉस्किटो के अंदर मलेरिया पैरासाइट पाया जाता है, ठीक है। वो उसके और वो जब हमें बाइट करती है, काटती है, तो वो हमें इन्फेक्शन फैलाती है। एक प्रकार से वो भी सोर्स है sand fly. Some parasite also found in animal such as cow and buffalo, ठीक है। गाय भैंस के अंदर भी parasites पाए जाते हैं, ठीक है। तो वहाँ से भी this it is also source of infection, वो भी सोर्स का एक इन्फेक्शन है, वहाँ से भी इन्फेक्शन कॉज होता है। नेक्स्ट चीज होती है Transmission of parasite. Parasites का ट्रांसमिशन कैसे होता है, हमारे अंदर कैसे आ सकते हैं वो। Parasite can directly transfer by mouth, mouth के थ्रू आ जाएंगे, खाना वाना खाएंगे, मिट्टी चली जाएगी तो डायरेक्टली इंटर हो जाएंगे। Some parasite can easily penetrate by skin. कुछ पैरासाइट होते हैं जो पेनिट्रेशन, स्किन को पेनिट्रेट करके अंदर चले जाते हैं वो हमारे अंदर। Parasite can also transfer by sexual contact, during the sex ये ट्रांसफर हो सकते हैं, ठीक है। Parasites can also transfer by mother to fetus. देखो मदर यदि इन्फेक्टेड है तो उसका जो बच्चा बन रहा है तो वो भी इन्फेक्टेड हो सकता है parasites के through. Parasite can also transfer by mosquito and sand fly. मच्छर हमें काटेगा, पेनिट्रेट करेगा, हमारी बॉडी के अंदर इंटर कर देगा, तो मच्छर भी हमारे लिए एक प्रकार से ट्रांसमिशन है। अब बात करते हैं हम Classification of parasite, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। Parasite are classified into two group, दो, दो भागों में विभाजित किया गया है, प्रोटोजोआ और हेलमिन्थिस। देखिए प्रोटोजोआ और हेलमिन्थिस एक एक करके डिस्कस करते हैं। पहले प्रोटोजोआ की कैरेक्टरिस्टिक्स को समझाता हूँ। Study of protozoa is called protozoology. Protozoa की स्टडी को प्रोटोजोलॉजी कहते हैं। It is unicellular organism which found in one micrometer to five millimetre. देखो इनकी साइज एक माइक्रोमीटर से लेकर पाँच मिलीमीटर तक हो सकती है। और प्रोटोजोआ के स्टडी को प्रोटोजूलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट चीज, it is motile due to present of pseudopodia and cilia और फ्लेजिला। देखो तीन वर्ड है, स्यूडोपोडिया, सीलिया, फ्लेजिला। गति क्यों करते हैं पैरासाइट? देखो ये रहा जो बाहर आपको उभरे हुए हिस्से दिखाई दे रहे डायग्राम में, इसे बोलते हैं स्यूडोपोडिया। इसके थ्रू गति कर सकते हैं। यहाँ पे देखो सीलिया निकले रहते हैं, इनके अंदर सीलिया और ये फ्लेजिला निकले, इनके द्वारा गति करते हैं। It has no any true cell wall. देखो इसके आसपास कोई भी सेल वॉल नहीं पाई जाती है, ठीक है। Maximum protozoa is unicellular but some may be multicellular. ज़्यादातर प्रोटोजोआ से फैमिली से जो बिलोंग करने वाले एक कोशिकीय है, यूनिसेलुलर है, बट कुछ मल्टीसेलुलर भी हो सकते हैं, ठीक है।
मैक्सिमम जो ज़्यादातर protozoa reproduce binary fission, bacteria divide होते हैं, आपको पता है बाइनरी फ्यूजन के द्वारा डिवाइड होते हैं, पर कुछ लॉन्गिट्यूडनल फ्यूजन, लॉन्गिट्यूडनल फ्यूजन क्या, बीच में से दो हिस्से हो जाना, ये लॉन्गिट्यूडनल फ्यूजन है। देखो ये पैरासाइट, ये स्टेज आई, फिर इस स्टेज में क्या हुआ, बीच में से एक कट लग गया, दो भागों में लॉन्गिट्यूडनल सीधे डिवाइड हो गया, ठीक है। फिर से रिपीट कर देता हूँ, Protozoa की स्टडी को प्रोटोजोलॉजी कहते हैं। इसकी साइज एक माइक्रोमीटर से लेकर पाँच मिलीमीटर तक हो सकती है। सूडोपोडिया, सीलिया और फ्लैजिला की वजह से गति करता है। ये रहा सूडोपोडिया और फ्लैजिला। इसके पास कोई सेल वॉल नहीं होती है। मैक्सिमम Protozoa यूनिसेलुलर होते हैं, बट, बट कुछ कुछ Protozoa होते हैं मल्टीसेलुलर भी हो सकते हैं, बहुकोशिकी भी हो सकते हैं। ज़्यादातर Protozoa बाइनरी फ्यूजन के द्वारा डिवाइड होते हैं, पर कुछ Protozoa लॉन्गिट्यूडनल फ्यूजन बीच में से इस टाइप से डिवाइड हो सकते हैं। नेक्स्ट देखिए आप, एग्जाम्पल ऑफ Protozoa के क्या क्या एग्जाम्पल हो सकते हैं। अमीबिया एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट भाई, एग्जाम्पल आपको याद रखना ही है, ठीक है। जियार्डिया लैम्ब्लिया, ठीक है, बेलेंटीडियम, ट्राइकोमोनास वेजाइनलिस, ठीक है, ये चार इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। Amoeba, Giardia lamblia, Balantidium, trichomonas vaginalis, vagina में infection करता है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना आप, चार इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल होते हैं Protozoa के। नेक्स्ट बढ़ते हैं, ठीक है। अब देखो हेलमिन्थिस क्या होते हैं। हेलमिन्थिस जो होते हैं मल्टी सेलुलर होते हैं, जबकि हमने पहले पढ़ा था वो यूनिसेलुलर था, ठीक है। इट फाउंड स्पेरिकल शेप पाए, स्पेरिकल जैसे स्प्रिंग लाइक शेप पाया जाएगा इसमें, ठीक है। Helminthes has both type of sex organ, male and female as well as female. एक ही parasites की एक साइड पे मेल सेक्स ऑर्गन, एक साइड पे फीमेल सेक्स ऑर्गन, मतलब एक ही पैरासाइट में दो दो सेक्स ऑर्गन्स पाए जाते हैं। That does not has any digestive system, देखो इसके पास कोई भी डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं होता है, ठीक है। It depend on pre digestive food, ये फिर खाना कहाँ से लेते हैं, प्री डाइजेस्टिव फूड होस्ट के अंदर, हमारी बॉडी के अंदर इंटेस्टाइन में पाए जाते हैं इस टाइप के पैरासाइट, इंटेस्टाइनल पैरासाइट बोलते हैं उनको। इंटेस्टाइन के अंदर पैरासाइट पाए जाएंगे। ये हमारे प्री डाइजेस्टिव फूड जो कि अपचित फूड होता है, जो कि पाचन नहीं हुआ तो उस फूड को खाते रहते हैं, ठीक है। तो ये हेलमिन्थिस था, रिपीट कर देता हूँ। मल्टी सेलुलर होते हैं हेलमिन्थिस, हमेशा स्पेरिकल शेप में पाए जाते हैं। हेलमिन्थिस के पास दोनों सेक्स ऑर्गन्स होते हैं, मेल एंड फीमेल दोनों। Does not any digestive system नहीं पाया जाएगा। Depend on pre digestive food, जो हमारी इंटेस्टाइन के अंदर प्री डाइजेस्टिव फूड है उस पर डिपेंड होता है। आइए इसके एग्जाम्पल हम लोग समझ लेते हैं, एग्जाम्पल क्या क्या हो सकते हैं। नंबर होता है एस्केरिस ल्यूम्ब्रियोकोइड्स, एनिसाइलेस्टोमा ड्यूडेनम, और भी एग्जाम्पल होते हैं जो कि आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। Thanks for watching Indian medical lecture. अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, आपको समझ में आया हो, तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट्स में आपका फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं आप लोगों के लिए बहुत सारी मेडिकल से रिलेटेड वीडियो यहाँ पर डालता रहता हूँ। Thank you.